मद्यप्रदेश के रिवाजिले में मार पीट और जान से मारने की धमकी देने का मामला एक बार फिर प्रकास में आया है जहां सिमर्यत हानांतरगत जलवार वाड क्रमांग साथ हरजन बस्ती की निवासी सरोज साकेत पती केशो प्रसास साकेत ने पुलिश दिक्षक कारयले में आवेदन दिया है उनका आरोप है कि 19 अगस्त को करीब 12 बजे की लगभग उग्रसेन साकेत पिता स्रीवा साकेत सुसील पिता उग्रसेन साकेत सुभम साकेत पिता उग्रसेन साकेत अपने अन्य साथियों के साथ प्योडित महिला के घर के अंदर घुस कर लाठी रंडों से मार पीट की और प कि हमां सी कायथ नहीं दर्ज्च की गई है dogs को सुनाते हैं परीट महीला का पता है कह एक्सक्राइज मेरी खिरर में वह हाँ मेला यार्म frustrated मैं गोटी गोटी काट दूँगा तो फिर में बेटा को अंदर की और में सामने आए तो मुझे मार दिये मेरे बिलाव यह खाड दिये और मेरे को गीरा के मारे मेरे यहां दर्द है कौन लोग मारे है यह वही मारे क्या नम उनका उनका नाम है उग्रसेयन स्री बाप में इस सब कहां के निबासी हैं इस सब जलमार के हैं थाना कम से लगए हुँआ है थाना गया थिए तो क्या आ बात हुए वहां पर खाना गया तो हमारे कोई नहीं लिया हमने वहाँ चार पांच घंटा बाइटी तो फिर हमने टीआई साहब तो पून किया तो ले ले हमारा नोबजी हमारे अबेदन ले और हम को रिसीव दी सेंटर जी और महिला उसाई बोली हम आपका रिपोर्ट नहीं ले सकती हैं फिर हमने मुंसी के पास गया तो मुंसी ने बोली कि हम आपका यह नहीं लेंगे आप यह कटा दो तब हमाग पर रिपोर्ट लिखेंगे, तो हमने बोला कि मेड़ा हम उल्हारी टांगा कटा देंगे, और फिर हमारा रिपोर्ट लिखेंगे, तो क्या हमको नेउता खाना है, क्या हम राजी नामा का का हम रिपोर्ट करेंगे, फिर हमने यह बोली सर्थ, क्या लगता है कही रि